दोस्तों तुलसी का पोधा घर की नकारा तमग उर्जा को असकारा तमग बनाता है। कुछ लोग तुलसी का इस्तिमाल हेल्थ प्रोग्रम्स को दूर करने के लिए भी करते हैं। लेकिन आज हम आपको तुलसी के बीजों से वहने फाइदों के बारे में बताने जा रहे हैं। आयुरुवेदिक प्रोटीन, फाइबर, विटामिन A, विटामिन K, कार्बो हाइट्रेट, ओमेगा 3 फैटी आसिड और खनीज तत्मों से भरकूर। यह भी ठंडी तसीर के होते हैं। इसका सेवन जोन रोग, टेंशन, डिप्रेशन, दिमागी थकान और माईगरेन जैसे विमारे को दूड करता है। तो यह जानते हैं तुलसी के बीजों के सेवन करने से आपको क्या-क्या फाइदी हो सकती है। अगर आप सर्दी हैं और खासी से परिशान हैं तो इसके लिए लॉंग, तुलसी के बीज, इनको एक ग्लास पानवें उबाल लें। जब यह पाई आधा रह जाए तो इसमें सेंधा नमक डाल कर इसका सेवन करें। दिन में दो बार इसका सेवन आपको सर्दी, खासी और जुकाम से रहाद दिलाएगा। तुलसी के बीज, पुरुषों में होने वाली शरीरिक कमजोरी को दूर करने मदद करते हैं। इसका नियमेंत रूप से सेवन, यौन रोग और नपुनसक तक इसमस्य को दूर करते हैं। तेज सिर्दर्द होने पर तुलसी के बीज और कप पूर को पीस करें, इसकी मालिश करें, इससे आपका सेवन तुलसी के बीज को आपको टेंशन, डिप्रेशन और माइगरें से भी फुट करते हैं। अगर गरब धार्म करने में समस्य आ रही हैं। तो मासिक धर्म आने पर 5 ग्रम तुलसी के बीज को सुभ़ शाम पानी के स साथ लें जब तक मासिक चलें, चलें ना जाएं। इसका सेवन करें। जब तक मासिक आपका खत्मने हो जाता हैं, इसका सेवन करना है। एडिस जाने के बाद 3 दीन तक 10 ग्रम माजू फल चूरण को पानी किसा लें। इससे आपका इसमस्यत दूर हो जाएक। फाइबर औ अगर जोनी में इंफेक्शन हो गया है तो तुलसी के दीज और शहाद को पानी मिला दें दिन में दो बार पियें इससे बलेडर, किडनी और जोनी में इंफेक्शन के समस्या दूर हो जाएगी एकजिमा और स्वराइसित को दूर करने के लिए रुजाना तुलसी के दीज को पीस कर नारिल के तेले मिक्स करके लगाएं कुछ समय में या आपकिया परशानी दूर हो जाएगी अगर पेट में दर्द है या पेट की कोई प्रॉलम है तो रात को सोने से पहले एक गिलास दूद में इस बीजों को मिलाकर आप पी लेए इससे कबज, आसीटी, पेट में दर्द, गैस और आसीड एसमस्या दूर हो जाएगी तो दोस्तों ये थे तुलसी के बीज के फायदे, अमीद है आपको ये जानकरी अच्छी लगी होगी तो अपनी दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जीट कीज़ेगा ताकि वो भी इसका फायदा उठा सके और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्तिक जानकरी लेकर आते रहेंगे तो जुड़े रहें और मेडिया अप धेर्स के साथ नौशकार धन्यवार